हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं सुमित कुमार पांडे और आपके सामने आज मैं general science के कुछ important MCQ question लेके आया हूं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके हेलियोफाइट्स, बी थियोफाइट्स, सी सियोकाइट्स, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर है सी सियोकाइट्स। क्वेश्चन नंबर दो, मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? ऑप्शन है ए फेफड़ा, बी नाक, सी ट्रैकिया, डी क्लोम। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है फेफड़ा। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? ऑप्शन है diarrhoea, B TB, C pneumonia, D B और सी दोनों। आंसर है आपके ऑप्शन डी बी और सी दोनों। क्वेश्चन नंबर पाँच, मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ क्या है? ऑप्शन है ए अमीनो अम्ल, बी यूरिक अम्ल, C urea, D ammonia. Answer है D ammonia. Question number six, पौधे में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाले जाते हैं? ऑप्शन है ए अवशोषण, बी वाष्पोत्सर्जन, सी उत्सर्जन, डी प्रकाश संश्लेषण। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है वाष्पोत्सर्जन। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? ऑप्शन है ए पत्ती, बी हरित लवक, सी स्टोमेटा, डी जड़। ऑप्शन ए सही आंसर है पत्ती। क्वेश्चन नंबर एट, पौधों में गैस के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। ए जड़, बी रंध्र, सी टहनी, डी आपके आंसर है बी रंध्र। क्वेश्चन नंबर नाइन, फेफड़ा का आकार होता ए गोलाकार, बी बेलनाकार, सी शंक्वाकार, डी अंडाकार। आंसर है सी शंक्वाकार।
क्वेश्चन नंबर टेन, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऑप्शन है ए उपचयन, बी संयोजन, सी अपचयन, डी विस्थापन। ए आपका करेक्ट आंसर है उपचयन। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? ए रॉबर्ट, बी अरस्तु, सी बेलिस एवं Starling, D Brown Porter. Option है आपका सी बेलिस स्टार्लिंग। बे-, बेलिस एवं स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1906 में किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पृथक्करण का नियम किसने दिया? Option A Assyrians, B Darwin, C Mendel, D Babylonian. Option आ-, आपका करेक्ट आंसर है सी मेंडल। पृथक्करण का नियम ग्रेगर जॉन मेंडल ने दिया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? ए लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने, बी वान मॉल ने, सी पुरकिंजे ने, डी अरस्तु ने। आपका आंसर है जीव विज्ञान का सर्वप्रथम प्रयोग लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने सन 1801 में किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं? A Lamarck, B Darwin, C अरस्तु और डी ट्रेविरेनस। आपका आंसर है सी अरस्तु। अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक माना जाता है क्योंकि उन्होंने व्यापक रूप से प्राकृतिक दुनिया का अध्ययन किया था और उसकी उत्पत्ति को दिव्य हस्तक्षेप से जोड़ने के बजाय वैज्ञानिक अंतर्दृष्टि और व्यवस्थित टिप्पणियों का उपयोग करके जांच की थी। वह पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने जानवरों के बीच संबंध को उजागर करने व वर्गीकरण की एक प्रणाली स्थापित की थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं? थियोफ्रेस्ट, डार्विन, पुरकिंजे, अरस्तु। ए थियोफ्रेस्ट को। थियोफ्रेस्ट को वनस्पति विज्ञान का जनक माना जाता है। यह ग्रीस के प्रसिद्ध दार्शनिक एवं प्रकृतिवादी थे। इनका जन्म ईसा पूर्व तीन सौ बहत्तर में लेजबांस द्वीप के एरेसस नामक नगर में हुआ था तथा मृत्यु ईसा पूर्व दो सौ सत्तासी में हुई थी।
क्वेश्चन नंबर 16, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? A Greek, B Latin, C French, D पुर्तगाल। आपका आंसर है ए ग्रीक। बॉटनी शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के बोटानिक से हुई थी। क्वेश्चन नंबर 17, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? आंसर है आपका बी शैवाल। क्वेश्चन नंबर 18, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ए वर्गिक, बी अनुवंशिकी, सी कार्यिकी, डी पारिस्थितिकी। आपका आंसर है डी पारिस्थितिकी। 19 नंबर क्वेश्चन है, डेंड्रोलॉजी का संबंध है? ए पौधे के अध्ययन से, बी पुष्पों के अध्ययन से, सी झाड़ियों के अध्ययन से, डी वृक्षों के अध्ययन से। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, डी सी झाड़ियों के अध्ययन से। क्वेश्चन नंबर 20, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है? A agrostology, B phenology, C anthology, D इनमें से कोई नहीं। Option number C correct answer है एंथोलॉजी। Thanks for watching. अगर हमारा और शेयर करें। Thank you.